फिलाल पात तस्पीरों के माधम से हमने आपको बता दिया है खबर क्या है जो खबर बतानी आपको ज़रूरी थी लेकिन वक्त हो चला है जम्मु कश्मीर से जुड़ी इस वक्त की ताजी जानकारी आपको देने की बड़ी खबर बड़ी जानकारी आपको इस वक्त की दे रहे हैं जैशे मुहम्मस से कनेक्शन बताया जाता है और सेना ने सर्च ओपरेशन को लगातार चारी रखा है फिलाल आपको जानकारी इस वक्त की बड़ी दे रहे हैं खबर आपको बड़ी बताने की कुशिश कर रहे कि 12 मुला और शोपिया में किस तरीके से आतंक्वादियों के साथ मुढभेड हुई और चुमु कश्मीर के 12 मुला में दो आतंक्वादियों को मार गिराया गया लेकिन सर्च और अपरेशन लगाता आचारी रहा लेकिन अब ये दोनों एन्काउंटर क्लोज हो चुके हैं हालांकि दो आतंक्वादियों को धेर कर दिया गया है और जैश्य मुहम्मद से आतंक्यों का कनेक्शन बताया गया है फिलाल हत्यार और गोला बारूत भी बरामत किये गये हैं जिसकी तस्वीर आपके साबने हैं गुलिस्तान में उस हर एक तस्वीर आपको दिखाने की पलता हासिल की है आपको सुनवाते हैं कि जब सेना की तरफ से प्रेस कॉंफरेंस की गई तो क्या कुछ पूरी एहम जानकारी थी गई आज सुबह अरली मॉनिंग हमको यह इंफोमेशन मिली इंटलिजिंस इजिंस की तरफ से कि कुछ टेरिस जो हैं वो यहां पर विदीपूरा गाउं में एक महले में चुपे हुए हैं इस इंफोमेशन के मिलने के बाद ही जो आर्मी पुलीस और स्स्वी की पार्टीज हैं वो जॉइंट पार्टीज वहां पर पहुंची और उन्होंने वहां पर उस महले को कॉर्डन में लिया उसके बाद सर्च शुरू हुई और सर्च के दौरान ही टेरिस जो चुपे हुए थे एक मकान में उन्होंने जॉइंट पार्टीज पर फायर खोल दिया इसके चलतके जो है दो टेरिस जो अभी तक अनेडिटफाइड है उनकी जो है देवर किल्ड और उनकी रिकवरी जो हुई है उनसे